आज हम आपको टेस्ट करवाएंगे Polycab MCB बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्म करती है। जी हाँ, मैं आपको फुल टेस्ट रिव्यू दिखाऊंगा। फ्यूज़ कैसे वर्क करता है, बिल्कुल इस तरह से फायरिंग, लेकिन यहाँ पे MCB कैसे वर्क करती है बिल्कुल यूनिक तरीके से। दोस्तों एक राज की बात बताऊं, आप हर एक MCB पर बहुत सारे पॉइंट्स भी कमा सकते हैं। कैसे, लास्ट तक ज़रूर देखें।
हेलो मेरे इलेक्ट्रिशियन भाइयों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, यानी कि मैं आपको बताने वाला हूं पॉलीकैब की MCB ये गांव में लगाना क्यों ज़रूरी है। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा MCB क्या है, यानी कि सर्किट ब्रेकर क्या होता है। जैसे कि आपको पता है कि गाड़ी के अंदर जब ब्रेक लगाया जाता है तो गाड़ी रुक जाती है, वैसे ही एक इलेक्ट्रिशियन के इलेक्ट्रिक के अंदर भी एक ब्रेक होता है, उसको भी रोकने के लिए MCB की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन उसे रोकने के लिए कौन सा ब्रेक होना चाहिए, यानी कि कार वगैरह के अंदर अगर हम लोकल वाला ब्रेक लगा लेते हैं तो वह ब्रेक जो है फेल भी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं और हमारा नुकसान भी हो सकता है, एक्सीडेंट भी हो सकता है। तो वैसे ही हमारे इलेक्ट्रिक लाइन के अंदर होता है, अगर हम MCB अच्छी चॉइस नहीं करेंगे तो हो सकता है आपके अप्लायंसेस, आपके जितने भी घर के अंदर जो लोड है, वायरिंग है, वो जल के ख़राब हो सकती है। तो उम्मीद है आपको ये चीज़ समझ में आएगी। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि मैं आपको आपके लिए और पॉलीकैब की बहुत सारे प्रोडक्ट के बारे में वीडियो बना सकूं। तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और बताते हैं आपको MCB lagana kyon ज़रूरी है, वो भी गाँवों के अंदर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं सर्किट ब्रेकर क्या होता है। तो सर्किट ब्रेकर ऑब्वियसली MCB को कहते हैं, जिसका फुल फॉर्म की बात करें तो मिनिएचर सर्किट ब्रेकर इसे कहा जाता है। तो मैं आपको बता दूं, सर्किट ब्रेकर यानी कि जो ओवरलोड और ओवर करंट से बचने के लिए इसका उपयोग लिया जाता है, यानी कि जो लोड है हमारा उसे रोकने के लिए, ओवरलोड जो है उसे रोकने के लिए भी काम में लिया जाता है, और हमारे जो शॉर्ट सर्किट होते हैं उन शॉर्ट सर्किटों से भी बचने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। मैं आपको एक चीज़ एग्जाम्पल के तौर पे दिखाता हूँ। अगर आपके घर में कोई बल्ब या फैन वगैरह लगा हुआ है तो उसके अंदर किसी किस्म का वायर टच हो गया, शॉर्ट सर्किट हो गया, तो वह प्रोटेक्शन ये Polycab MCB करेगा। जी हाँ दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, ये शॉर्ट सर्किट पे काम करेगा। अब ओवरलोड कंडीशन क्या होती है? ओवरलोड कंडीशन ये होती है कि अगर आपके घर में एक मोटर है, मोटर ऑब्वियसली नॉर्मल लोड पे चल रही है और किसी न किसी कारण अगर उसका लोड बढ़ जाता है तो उसे ओवरलोड कंडीशन कहा जाता है। तो उस ओवरलोड कंडीशन के अंदर भी इस MCB का उपयोग लिया जाता है, यानी कि ये पॉलीकैब की MCB overload condition के लिए भी अप्लाई की जा सकती है और शॉर्ट सर्किट करंट के लिए भी अप्लाई की जा सकती है। तो दोस्तों अब हम आपको बताएंगे नॉर्मल MCB या जो अदर ब्रांड की होती है उससे कंपेयर करके देखेंगे तो यह MCB आपको ज़्यादा बेस्ट देखने को मिलती है। अब आप कहेंगे कि भाई ऐसा क्यों? ऐसा इस वजह से क्योंकि इसका सेवन ईयर वारंटी के साथ में ये प्रोडक्ट मिलता है। जी हाँ दोस्तों, ये एक इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिवाइस है जो कि इलेक्ट्रिसिटी को ब्रेक लगाता है जब ओवरलोड कंडीशन और शॉर्ट सर्किट होता है। तो सात साल की वारंटी तो भाई अदर कंपनियाँ तो शायद ही देती होगी। वहाँ पर तुरंत ट्रिपिंग सिस्टम इसके अंदर लगा हुआ है, जैसे कि ये अभी ऑन है और जैसे ही शॉर्ट सर्किट होगा तो तुरंत इस तरह से ट्रिप हो जाएगा, यानी कि कम से कम समय के अंदर आपके प्रोडक्ट को सेफ्टी में रखेगा, आपके घर के अप्लायंसेस को सेफ रखेगा। दोस्तों Polycab MCB आपके घरों के लिए क्यों ज़रूरी है? क्योंकि यह आपके जितने भी अप्लायंसेस है जैसे एसी, गीजर, फ्रीजर वगैरह सबको प्रोटेक्ट करता है ओवरलोड कंडीशन से। और दूसरी बात, आपकी वायरिंगों को शॉर्ट सर्किट से बचाता है, जो कि काफ़ी अच्छी MCB है। इससे आपके घर के सभी अप्लायंसेस और वायरिंगों को प्रोटेक्ट करने में हेल्प करता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात पॉलीकैब कंपनी की मुझे लगी। Polycab MCB अच्छा है क्योंकि जब भी शॉर्ट सर्किट होता है तो इसे आसानी से रीसेट किया जा सकता है। जैसे ही MCB गिर जाती है तो इसे बड़ी आसानी से सेफली आप इसे ऑन कर सकते हो, जिससे कोई भी परेशानी, कोई भी शॉर्ट सर्किट का अंदेशा नहीं होता है। अगर मैं बात कर लूँ फ्यूज़ की, जो कि गाँव वगैरह में ज़्यादातर इसे यूज़ लिया जाता है, तो मैं आपको बता दूँ फ्यूज़ जब भी उड़ जाता है तो इसे इस तरह से बाहर निकालना पड़ता है, जो कि अनसेफ है, हंड्रेड परसेंट अनसेफ है, आपको इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये एक वायर होता है, ये वायर उड़ जाता है, फिर इसे बांधना पड़ता है, जो कि इलेक्ट्रिशियन को बुलाना पड़ता है। इलेक्ट्रिशियन को बुलाने के बाद उसको खर्चा, पैसा वगैरह पे करना पड़ता है, तब जाके वो काम होता है फ्यूज़ का। फ्यूज़ आप Apne ghar से, अपने गांव के अंदर से फ्यूज़ को रिमूव कीजिए और इसकी जगह आप मिनिएचर सर्किट ब्रेकर यानी कि MCB ब्रेकर लगाइए। ये आपकी लाइफ को सेफ रखेगा, बिल्कुल भी करंट का झटका आपको नहीं लगने वाला। यहाँ पे hundred percent safe and secure चीज़ है ये, बिल्कुल रीसेट आप इसे आसानी से कर सकते हो बिना किसी खर्च के। इसे आप एक बार लगाएंगे फिर बार-बार इसे बदलने की आवश्यकता नहीं होती है।
पॉलीकैब की मॉडर्न प्रोडक्शन सुविधा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस को फॉलो करते हुए एक्यूरेसी के साथ MCBs प्रोड्यूस करती है। इसी वजह से Polycab MCB long term चलने के लिए रेडी रहती है और यह 100% टेस्टेड होती है, जिस पे आप 100% भरोसा कर सकते हो।
तो चलिए दोस्तों, हम आपको इसका टेस्टिंग रिव्यू दिखाते हैं इन सभी MCBO का कि किस तरह से ये परफॉर्म करती है। चलिए दोस्तों बताते हैं आपको।
ये है हमारी MCB. यहाँ पर देख सकते हैं सिंगल पोल की है और यहाँ पे instant tripping system seven year warranty के साथ में MCB ten K A. Okay, अब यहाँ पे साइड में अगर इसके देखें तो कुछ टर्म्स एंड कंडीशन लिखी हुई है, जिस टर्म्स एंड कंडीशन को आप वीडियो को रोक करके पढ़ सकते हैं। अगर आप ये पढ़ के फिर आप इसकी वारंटी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे की तरफ आप देखेंगे तो एक आपको क्यूआर कोड नज़र आता है। ये वारंटी अप्लाई करने के लिए स्कैन क्यूआर कोड दिया जाता है। ये scan QR code scan by Polycab expert app retailers के लिए है। तो गाइस आपको पॉलीकैब एक्सपर्ट प्रोग्राम ऐप आपको डाउनलोड करना है, कुछ लॉगिन डिटेल फिलअप करनी है और आपको इंटरफेस ऐसा देखने को मिलता है। यहाँ पे स्कैन क्यूआर कोड देखने को मिलता है, तो स्कैनर आपके सामने खुल जाएगा। आप स्कैन भी कर सकते हैं, कूपन कोड भी लगा सकते हो। कूपन कोड अप्लाई करने के बाद आपको बहुत सारा पॉइंट्स देखने को मिलता है। जैसे कि आप वायरिंग के अंदर पॉइंट्स कमाते हो, वैसे ही आप MCB के अंदर भी ढेर सारे पॉइंट्स कमा सकते हो। इस ऐप में आपको कॉन्टेक्ट सपोर्ट भी मिल जाता है, जिससे आप हेल्प ले सकते हैं। और ये है verify S M S product secure app, इसके बारे में कभी बात करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं, अब हम MCB को ओपन करते हैं तो कुछ इस टाइप की MCB नज़र आती है, जो कि पॉलीकैब इंडियाज़ लिमिटेड यानी कि मेक इन इंडिया है। 240 और 415 वोल्ट पर ऑपरेटेड है। अब यहाँ पर एक स्कैन क्यूआर कोड मिलता है जो कि वारंटी अप्लाई करने के लिए होता है। इस MCB को ऑन इस तरह से किया जाता है। ये बी टेन एम्पियर है। एम्पियर अलग-अलग टाइप के हो सकते हैं। यहाँ पे टेन थाउजेंड और थ्री हुए। यहाँ पर पॉलीकैब लिखा हुआ है और यहाँ पर एक कलर देखने को मिल रहा है जो कि रेड कलर का है। इसका मतलब है MCB ऑन है। अभी जैसे ही MCB को नीचे करेंगे तो ग्रीन कलर की पट्टी आ जाती है, इसका मतलब MCB ऑफ है। ऊपर करते ही रेड कलर का आता है तो समझ लीजिए MCB ऑन है। ठीक है, पीछे की तरफ देखेंगे तो इसका हैंगर सिस्टम जो कि MCB बॉक्स के अंदर बड़ी आसानी से अटक जाता है। बहुत ही शानदार MCB है। अब बात करते हैं Double pole MCB की। यहाँ पर ये कुछ इस टाइप का इसका बॉक्स होता है, इसके अंदर लिखा हुआ है डबल पोल। ठीक है, इंस्टेंट ट्रिपिंग देखने को मिलता है, सेवन ईयर वारंटी के साथ में ये भी है और यहाँ पे पॉलीकैब लिखा हुआ है। इसके साइड में कुछ रेटिंग वगैरह रेट वगैरह लिखी हुई है। पीछे की तरफ देखें तो स्कैन क्यूआर कोड देखने को मिलता है, जैसे कि मैंने आपको बताया। इसके अंदर भी वही टर्म्स एंड कंडीशन लिखी हुई है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया। इसको अप्लाई करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। यहाँ नीचे की तरफ देखेंगे तो एक स्कैन क्यूआर कोड मिलता है जो कि वारंटी रजिस्टर करने के लिए होता है। यहाँ MCB को ओपन करेंगे इस तरीके से। ये डबल पोल की है, दोनों आपस में इस तरह से जुड़ी हुई होती हैं। ये देख सकते हैं सी टाइप की MCB है, टेन एम्पियर की, टेन थाउजेंड फोर थ्री। ठीक है, इसके बारे में कभी हम बाद में बात करेंगे। नीचे करेंगे तो ग्रीन कलर की इंडिकेशन देखने को मिलती है, ऊपर करेंगे तो रेड यानी कि ऑन है। पॉलीकैब यहाँ पे देखने को मिल रहा है। यहाँ पे इसे ओपन करेंगे स्क्रू को तो बड़ी आसानी से ओपन और क्लोज हो जाता है।
बहुत ही हाई क्वालिटी की है। ये है वारंटी अप्लाई करने के लिए स्कैन क्यूआर कोड और यहाँ पर भी लिखा हुआ है made in India ISI mark के साथ में गवर्नमेंट अप्रूवल प्रोडक्ट। यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला एक हैंगर सिस्टम है। डबल पोल में सिंगल हैंगर आता है जो कि बड़ी आसानी से MCB बॉक्स के अंदर फिट होता है। अब बात करते हैं switch disconnector, Polycab switch on to safe. यहाँ पर ये सिंपली स्विच डिस्कनेक्टर है, इसे ऑन और ऑफ करने के लिए इस्तेमाल में लिया जाता है। इसके अंदर भी आपको देखने को मिलता है क्यूआर कोड। यहाँ पर आपको देखने को मिलता है इसका टर्म्स एंड कंडीशन। इसको आप वीडियो को रोक करके पढ़ सकते हैं कि ये किस वजह से क्या क्या काम करती है। यहाँ पर देख सकते हैं इसे हम जैसे ही ओपन करते हैं तो इसके एम्पियर की बात करेंगे तो ये है 40 एम्पियर की, यानी कि 40 एम्पियर का ये डिस्कनेक्टर स्विच है। नीचे करेंगे तो ग्रीन कलर का सिंबल आएगा, ऊपर करेंगे तो रेड कलर का सिंबल, मतलब ऑन है MCB। इसके अंदर भी एक क्यूआर कोड आता है, ओके। और यहाँ पर इसके स्क्रू की बात करें तो बहुत ही अच्छी और हाई क्वालिटी की स्क्रू देखने को मिल रही है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं पीछे की तरफ जो है यहाँ पे हैंगर सिस्टम बहुत ही मजबूत है, जिसको MCB बॉक्स के अंदर बड़ी आसानी से सेफली फिट किया जा सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 40 एम्पियर का स्विच है। यहाँ पे सी टाइप की, बी टाइप की MCB है, डबल पोल सिंगल पोल के MCB है। एम्पियर अलग-अलग रेटिंग के हो सकते हैं, आप हाई एम्पियर की भी ले सकते हैं, लो एम्पियर की भी ले सकते हैं। तो अब बारी आती है पॉलीकैब की MCB को टेस्टिंग करने की। शॉर्ट सर्किट इसका टेस्ट करेंगे कितना फास्ट है। यहाँ पर देख सकते हैं बी सिक्स सिक्स एम्पियर की है। तो यहाँ पर मैंने दोनों वायर को भिड़ा दिया तो देख सकते हैं आपकी आंखों के सामने ट्रिपिंग बहुत ही हैवी और बहुत ही फास्टली ट्रिप हो रही है। यहाँ पे कोई भी स्पार्किंग भी नज़र नहीं आ रही है। इसका मतलब यहाँ पे MCB प्रॉपरली वर्क कर रही है। आप देख सकते हैं भिड़ा हुआ तार रखा हूँ तो आप देख सकते हैं बिल्कुल भी ऑन नहीं हो पा रही है। क्यों? क्योंकि अभी परमानेंटली शॉर्ट सर्किट है। अब जैसे ही इसका शॉर्ट सर्किट हटा देंगे तो ये MCB फिर से ऑन हो जाएगी, ये देख सकते हैं। अब हम करेंगे डबल पोल वाली MCB को टेस्ट। यहाँ पर देख सकते हैं ये सी टेन एम्पियर की है, दस एम्पियर की सी टाइप की है। इसको हम भिड़ा के देखेंगे। यहाँ पे एक पोल को शॉर्ट सर्किट करते हैं तो देख सकते हैं दोनों पोल गिर जाते हैं इस तरीके से गाइज, यानी कि बहुत ही परफेक्ट और बहुत ही फास्टली रन कर रही है यह MCB। अब दूसरे पोल को टेस्ट करेंगे तो दूसरा पोल भी गिर रहा है, यानी कि दूसरा पोल के अंदर भी प्रोटेक्शन है। भिड़ा के रखेंगे तो आप देख सकते हैं परमानेंट शॉर्ट सर्किट में ऑन नहीं हो पाएगी MCB, हटा देंगे तो ऑन हो जाएगी। अब हम कंपैरिजन करेंगे फ्यूज और MCB कौन सा ज़्यादा बेस्ट है। यहाँ पर देख सकते हैं गांव के अंदर ज़्यादातर फ्यूज लगाए जाते हैं, लेकिन फ्यूज से क्या नुकसान होते हैं ये देख सकते हैं। फ्यूज इसके अंदर एक वायर होता है। अब यहाँ पर जैसे ही शॉर्ट सर्किट होता है इसके अंदर एक छोटा सा फायरिंग होता है। इस फायरिंग की वजह से आपकी संपत्ति को नुकसान हो सकता है और आपका खुद का नुकसान हो सकता है। अब इसको ठीक करवाने के लिए इलेक्ट्रिशियन को बुलाना पड़ता है, फिर वह खर्चा ज्यादा हो जाता है। ये देख सकते हैं इस तरह की फायरिंग होती है, इसकी वजह से आग लगने के चांसेस बढ़ जाते हैं। Polycab MCB के साथ ऐसा कुछ भी नहीं होता। जब भी शॉर्ट सर्किट होता है ट्रिप हो जाती है, फिर इसे ऑन आसानी से आप कर सकते हो बिना किसी लागत के। तो Polycab MCB is the best option. आप Apne ghar पे लगाइए, सेफ एंड सिक्योर रहिए।
और इसके अंदर जब वायरिंग आप लगाते हो बहुत आसानी से इसके अंदर वायरिंग सेट हो जाती है। ये देख सकते हैं कितना टाइटली फील हो रहा है, यानी कि स्क्रू कसने के बाद आप देख सकते हैं वायर को बिल्कुल भी नहीं निकाल सकते, इससे वायरिंग के चांसेस काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं। और हाँ गाइस, ग्रामीण क्षेत्रों में MCB विद्युत सुरक्षा बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और महत्वपूर्ण है क्योंकि विद्युत शॉर्ट सर्किट से सुरक्षा प्रदान करता है और लोगों और संपत्ति दान की सुरक्षा सुनिश्चित करते हैं। MCB विशेष रूप से ग्रामीण घरों में और समुदायों में महत्वपूर्ण है जहां बिजली की सुविधा काफ़ी कम है शहरों के मुकाबले। MCB लगाएं और अपने घरों के जितने भी अप्लायंसेज हैं सबको सुरक्षित बनाएं। इनकी सुरक्षा पर पूरा ध्यान देना चाहिए, स्पेशली गांव वगैरह के अंदर पूरी सुरक्षा करनी चाहिए। फ्यूज़ वगैरह को हटाइए, MCB का इंस्टॉलेशन कीजिए। MCB choice Polycab MCB ज़्यादा बेहतरीन ऑप्शन आपके लिए होगा। MCB बहुत ही मामूली दाम में मिल जाती है और इसे बार-बार चेंज करने की आवश्यकता नहीं होती, जिस तरह से फ्यूज़ को चेंज किया जाता है, और ये सेफ एंड सिक्योर 100% होता है, इसलिए आप ट्रस्ट कर सकते हैं।
तो मेरे इलेक्ट्रिशियन भाइयों, आज हमने सीखा कि MCB क्या होता है, MCB क्यों बेहतर ऑप्शन है, MCB क्यों घरों में लगाया जाता है, गांव वगैरह के अंदर इसे क्यों यूज़ लेना ज़रूरी है, ये सब कुछ हमने सीखा, सब कुछ हमने डिटेल के साथ में आप लोगों को बताया, प्रैक्टिकल भी हमने आपको बताया। और अगर पॉलीकैब के साथ जाना चाहते हो, पॉलीकैब के बारे में और आपको जानकारी चाहिए, पॉलीकैब वायर्स वगैरह के अंदर आपको और जानकारी चाहिए, तो हमसे इसी तरह से जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और इसी तरह से मिलते रहेंगे दोस्तों। बाय।